नमस्कार दोस्तों, डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। प्रथाएं सामाजिक विरासत हैं, मानव व्यवहार के नियंत्रण का अनौपचारिक साधन है। प्रथा के पालन के पीछे कोई तार्किक आधार नहीं, सामूहिकता का भाव रहता है। सभी ऐसा करते हैं इसलिए हमें भी करना चाहिए। प्रथा की प्रकृति कठोर एवं बाध्यतामूलक होती है। कोई भी व्यक्ति निजी स्तर पर उसकी अवहेलना नहीं कर पाता। प्रथाएं तोड़ने पर समाज द्वारा निंदा होती है। समाजशास्त्री आर्गवन तथा निमकोफ का मत है, जब कुछ प्रथाएं अनेक पीढ़ियों तक दोहराई जाती है तब व्यक्तियों पर इनका दबाव काफ़ी बढ़ जाता है और व्यक्ति इन प्रथाओं के अनुकूल ही व्यवहार करने को बाध्य होते हैं। हिंदू समाज में दहेज प्रथा एक ऐसी ही प्रथा है। पीढ़ियों से हस्तांतरित होने के कारण व्यक्तियों पर इस प्रथा का सर्वाधिक दबाव पड़ रहा है। समाज की सामूहिक स्वीकृति होने के कारण इसकी प्रकृति कठोर एवं बाध्यतामूलक हो गई है। दहेज प्रथा आज जिस विकृत और विकराल रूप में पहुंच गई है वह पूरे समाज के अपयश का कारण है। इसलिए यह समाज का कलंक है। दहेज प्रथा ऐसी अनुचित प्रथा है जिससे समाज की प्रतिष्ठा तथा मर्यादा को बट्टा लगता है, इसलिए यह सामाजिक कलंक है। दहेज प्रथा ने वर्तमान सामाजिक जीवन को विषाक्त कर दिया है, इसलिए यह समाज के भाल पर कलंक है। समाज जीवन में पति पत्नी की भूमिका महत्वपूर्ण है। नर नारी का प्रेम संबंध समाज के अस्तित्व की पृष्ठभूमि है। स्त्री पुरुष के संबंधों को दृढ़तर करती है विवाह पद्धति। दहेज विवाह पद्धति का एक अंग है, पर इस अंग की अनिवार्यता ने और वर पक्ष की दहेज की मांग ने नारी के वैवाहिक जीवन को विषाक्त कर दिया है, इसलिए यह सामाजिक कलंक है। विवाह से पूर्व तथा विवाह संस्कार के पश्चात वैवाहिक जीवन में यह प्रथा नारी के चारों ओर भूत पिशाच की तरह मंडराती रहती है, उसे कचोटती है। विवाह की असीम हार्दिक प्रसन्नता और उसके आनंद को प्राप्त करने में बाधा डालती है, इसलिए यह सामाजिक कलंक है। एक दार्शनिक का मत है कि विवाह प्रेम की वह व्यवस्था है जो मानसिक, शारीरिक, आध्यात्मिक तथा इंद्रियों के विकास का साधन है। दहेज प्रथा विवाह व्यवस्था में मानसिक, शारीरिक तथा आध्यात्मिक विकास पर चोट करती है। नववधू पर वर परिवार के व्यंग्य, कटुक्तियाँ और प्रताड़ना उसके मन को छलनी कर देते हैं। उनका रोषपूर्ण व्यवहार उसका मानसिक ह्रास कर देता है। मारपीट, अदृश्य चोट, आग की लपटें उसके जीवन के अस्तित्व पर ही प्रश्न चिन्ह लगा देती है। जहाँ मन और शरीर ह्रासोन्मुख हो, वहाँ आत्मा भी उससे भयभीत हो अदृश्य हो जाती है। नववधू के मानसिक, शारीरिक तथा आत्मिक विकास को अवरुद्ध करने का दोषी दहेज है, इसलिए भी यह समाज के चेहरे पर बदनुमा दाग है। विवाह पितृ ऋण से उऋण होने का साधन है। पति पत्नी मिलकर वंश परंपरा का विस्तार कर पितृ ऋण से मुक्ति पाते हैं। यह दहेज रूपी मंथरा पितृ ऋण से उऋणता का राज्याभिषेक होने ही नहीं देती। वह अभागिन जिस वंश विकास की समृद्धि का स्वप्न लेकर ससुराल जा जारी है, वहाँ से अंधकार में भविष्य लेकर पितृगृह लौट आती है। यदि संतान हो भी जाए तो दहेज के लोभ से भ्रष्ट पति अपने आत्मज को अपना मानने से इनकार कर देता है और उसके पवित्र चरित्र पर न छूटने वाला दाग लगा देता है। इस कारण इस प्रथा को समाज का कलंक ही कहना चाहिए। मानव देवालय में देव प्रतिमा के सम्मुख पत्र पुष्प चढ़ाकर उससे वरदान चाहता है। पत्र पुष्प उसकी श्रद्धा, आस्था तथा समर्पण के प्रतीक है। उसी प्रकार नववधू पतिगृह में प्रवेश करते समय वस्त्र, बर्तन तथा आभूषण साथ ले जाकर पति चरणों में समर्पित कर अपनी श्रद्धा, आस्था और समर्पण का भाव व्यक्त करती है। जिस प्रकार पत्र पुष्प का मूल्य नहीं आंका जाता, ऐसे ही वस्त्र, बर्तन और आभूषणों का मूल्य नहीं आंका जाता। वधू पक्ष द्वारा स्वेच्छा से प्रदत्त वस्त्र, बर्तन और आभूषण आदि दहेज शब्द से अभिहित हुए। वधू का पति गृह खाली हाथ जाना अपशकुन माना जाता था, इसलिए अपनी शक्ति सामर्थ्य के अनुसार उसके माता पिता उसे दहेज देते थे। अतः प्रारंभ में दहेज प्रथा समाज के सौंदर्य तथा परिवार की समृद्धि का सूचक बनी। ज्यों-ज्यों देश में अर्थ का वर्चस्व बढ़ता गया, दहेज की मांग भी बढ़ती गई। जब आदमी पाप पर उतरता है तो न आगा पीछा देखता है, न उसके गुण अवगुण की मीमांसा करता है। इसलिए दहेज की मांग सुरसा के मुंह की तरह बढ़ती गई। मांग पैदा कर जब पाप करने वाले भी समाज के श्रेष्ठ और सम्माननीय व्यक्ति हो, तब दोष किसे दिया जाए। परंतु जब अपनी लड़की के विवाह में दहेज ने भस्मासुर का रूप दिखाया तो यही प्रतिष्ठित समाज चिल्लाया, दहेज प्रथा समाज का कलंक है, समाज के भाल पर बदनुमा दाग है, इससे समाज की रक्षा होनी चाहिए। रक्षा कौन करे, समाज के ठेकेदार या सरकार? समाज के ठेकेदार भी तो वही हैं जो लड़के के विवाह में कन्या पक्ष को निचोड़ने से शेक्सपियर के स्काईलार्क की तरह पुत्री के पिता से उसका एक किलो मांस की मांग रखने में नहीं झिझकते। फिर सरकार पर भी इन्हीं सामाजिक ठेकेदारों का दबदबा है। फलतः दहेज कानून बना, पर कानून का मुंह रिश्वत के मोदक से बंद हो जाता है। जो फंस गए वे अनाड़ी कहलाते हैं। हाँ, दहेज कानून का एक समाजव्यापी प्रभाव अवश्य पड़ा। दहेज ने रिश्वत का रूप ले लिया। रिश्वत छद्म रूप में दी जाती है तो दहेज की रकम भी चुपचाप सौंपी जाने लगी। पैरा। आज का उपभोक्तावादी भारतीय समाज कलंकित दहेज प्रथा में इसी भाव का प्रदर्शन करता है जिस भाव से नारियां दिन भर उपवास कर चंद्रमा को अर्घ्य चढ़ाती है और मुसलमान चांद देखकर रोजे खोलते हैं, पर कलंक तो आखिर कलंक ही है। इसे दूर किया ही जाना चाहिए ताकि हजारों तरुणियां इसी दानव ही दाढ़ में आकर अकाल मृत्यु को प्राप्त न हो। शरीर की थकावट तथा मानसिक परेशानियां भी इसका कारण बनती है, पर नशा करने वाले परिवारों की हालत इस हर जगह हमेशा देख सकते हैं। भले ही कितनी ही विवशता क्यों न हो, पर जिस घर में नशे का प्रवेश हो जाता है उस घर से श्री शांति कूच कर जाती है। फिर भी आश्चर्य यही है कि लाखों करोड़ों लोग मौत के इस कूच में शामिल हो रहे हैं। स्टॉप।